Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ बेसन चक्की, बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल दानेदार बनकर तैयार होगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम बेसन ले लिया है। बेसन का बहुत सिंपल सा मेज़रमेंट है, जितना आप बेसन ले रहे हैं उतनी ही आपको शक्कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम बेसन ले लिया है, 1/4 कप घी ले लिया है। घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेसन में। यहाँ पर आप देखिए मुट्ठी बन रही है, इसका मतलब घी की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है बेसन में। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आटा नहीं रखना है, बिल्कुल नॉर्मल जिस तरह से हम रोटी का आटा रखते हैं उतना ही सॉफ्ट इसका आटा गूंद कर हम तैयार कर लेंगे। यहाँ पर आटा गूंद कर मैंने तैयार कर लिया है। अब इससे हम मुठिया बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी मुठिया बनाकर तैयार कर ली हैं। अब इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। मैंने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में घी डाल दिया है। और घी का टेम्परेचर हमें बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, बिल्कुल लो टेम्परेचर पर, बिल्कुल कम टेम्परेचर रहे घी का, और लो फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। इन्हें पलटते रहेंगे ताकि अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। यहाँ पर मैंने फर्स्ट पेज डाल दिया है, इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं फूल भी गए, अच्छे से फूल गए और इनमें क्रैक्स भी आ गए बीच में, इसका मतलब ये अच्छे से फ्राई हो गए। अब हम इन्हें कढ़ाई से निकाल लेंगे और छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे ताकि इन्हें पीसना थोड़ा इजी हो जाए। यहाँ पर इन्हें मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और जार में डाल देंगे और बिल्कुल बारीक पाउडर बनाकर हम तैयार कर लेंगे। अब इस पाउडर को हम छान लेंगे क्योंकि इसमें बेसन के थोड़े बड़े-बड़े टुकड़े रह जाते हैं, जिससे कि बेसन चक्की का टेस्ट ख़राब हो जाएगा, इसलिए हम इसे छान लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से छान लिया है और हमारा दानेदार बेसन बनकर तैयार है। अब कढ़ाई में मैंने 2 टेबल स्पून घी ले लिया है। अब जो ये दानेदार बेसन है हम इसे दोबारा से सेकेंगे। सेकते इसलिए हैं ताकि जब हमने इसे फ्राई किया था तो अगर फ्राई करते समय इसमें थोड़ा भी कच्चापन रह गया होगा तो वो अच्छे से सिक जाएगा। तो यहाँ पर इसे 4 से 5 मिनट के लिए हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे और पलटते हुए सेक लेना है। यहाँ पर इसे मैंने बिल्कुल अच्छे से सेक लिया है। अब हम बेसन चक्की के लिए चाशनी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने 250 ग्राम बेसन लिया था, तो 250 ग्राम बेसन के लिए 250 ग्राम ही हमें शक्कर लेना है। शक्कर को मैंने कटोरी से चेक किया तो 1.5 कटोरी शक्कर हो रही थी। 1.5 कटोरी शक्कर के लिए मैंने आधी कटोरी पानी लिया है। अब यहाँ पर जो शक्कर है अच्छे से डिज़ोल्व हो गई पानी में। यहाँ पर देखिए, अब इसमें हम फूड कलर डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर Orange food colour लिया है, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ये तार चेक कर रही थी, अभी इसमें तार प्रॉपर बनना स्टार्ट नहीं हुआ है। इसे 2-3 मिनट के लिए और पकाएंगे। 2-3 मिनट और पकाने के बाद यहाँ पर मैंने दोबारा से चेक किया तो आप देखिए तार प्रॉपर बनने लग गया है। यहाँ पर चाशनी बनकर हमारी तैयार है। अब इसमें हम मावा डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर मावा बना कर रखा था, ये एक कटोरी से थोड़ा कम मावा है, इसे हम चाशनी में डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन्हें।
मावे को चाशनी में बिल्कुल अच्छे से हमें मिला लेना है। अब हम इसमें हमारा बेसन डाल देंगे। जो हमने सेक के रखा था बेसन, वो इसमें डाल देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स करके इसे पका लेंगे और इसे ट्रे में ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने ट्रे में यहाँ पर बटर पेपर लगा दिया है। आप चाहें तो थाली में तेल लगाकर भी इसे फैला सकते हैं। मैंने ट्रे में बटर पेपर लगाया और इसे बेसन चक्की को इसमें फैला दिया है और बारीक चॉप पिस्ता काजू इस पर गार्निश कर दिया है। यहाँ पर मैंने थोड़ा silver vark का भी यूज़ किया है। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगाएं या स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने केसर के धागे कुछ इस पर लगाए हैं। अभी ये सॉफ्ट है, इसी स्टेज पे हम इसके पीसेस कट कर कर तैयार कर लेंगे। एक बार ये हार्ड हो जाएगा तो इसके पीसेस कट करना मुश्किल हो जाएगा। इसके लिए मैंने इसके अभी छोटे-छोटे पीसेस कट कर दिए हैं और इसे एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। एक घंटा हो चुका है। यहाँ पर हमारी बेसन चक्की बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसके पीसेस निकल गए हैं। बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल दानेदार बनकर तैयार हुई है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चाशनी का ध्यान रखिएगा, एक तार की चाशनी इसके लिए बनाना है और बिल्कुल परफेक्ट दानेदार और सॉफ्ट बेसन चक्की बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, bye bye. मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।